Good morning everyone. Today we read chapter 7, The Digestive System and Teeth, page number 59, part 4th. Take care of your teeth. हम अपने दांतों की देखभाल कैसे कर सकते हैं, कैसे करना चाहिए, ये सब आपको बताया गया है। Taking care of the teeth is very important, otherwise we may have to face various dental problems. हमें अपने दांतों की देखभाल करनी बहुत आवश्यक है, बहुत ज़रूरी है। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो हमें कई सारी दांत संबंधी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। Small particles of food remain stuck in the spaces between the teeth in our mouth when we eat something. जब हम खाना खाते हैं तो हमारे मुंह में जो दांत होते हैं, उन दांतों के बीच में जो स्पेस होता है उसमें खाने के छोटे-छोटे कण फंस जाते हैं। These need to be cleaned regularly, otherwise germs start growing on them and form a sticky yellow coating known as plaque. जब रेगुलरली हम दांत को साफ़ करते हैं, और रेगुलरली दांत को साफ़ करना आवश्यक है, क्योंकि यदि हम रेगुलरली अपने दांतों को साफ़ नहीं करेंगे तो उसमें जर्म्स ग्रो करना स्टार्ट हो जाएंगे और वो एक स्टिकी येलो कोटिंग बना लेंगे, एक पीले कलर की परत बना लेंगे जिसे हम प्लेक कहते हैं। These germs then reach the nerves through the dentine and pulp and cause toothache. वो जर्म्स जो होते हैं वो नर्व्स तंत्रिकाओं के थ्रू डेंटाइन और पल्प तक पहुंच जाते हैं। हमारे दांत का जो डेंटाइन और पल्प पार्ट होता है उस तक पहुंच जाते हैं और दांतों को सड़ाना स्टार्ट कर देते हैं, और यही कारण होता है दांत के सड़ने का। This leads to several other problems like toothache, bad breath etc. और इससे कई सारी परेशानियां, कई सारी प्रॉब्लम्स होने लगती हैं, जैसे कि दांतों में दर्द होना, सांसों की बदबू, मतलब हमारे मुंह से बदबू आने लगना, तो ये सारी कई सारी प्रॉब्लम ऐसे होने लगती हैं। इसीलिए हमें अपने दांतों की देखभाल करनी चाहिए।
उसके बाद देखिए आप नीचे दिया गया है following are some ways to protect your teeth from decaying. अपने दांतों को सड़ने से बचाने के लिए हमें क्या-क्या तरीके अपनाने चाहिए। First, brush your teeth after every meal. हमें जब भी खाएं, हम कुछ भी खाएं, उसके बाद हमें अपने दांतों में ब्रश करना चाहिए। If not possible, यदि ऐसा संभव नहीं है कि हम जो कुछ भी खाएं फिर उसके बाद ब्रश करें फिर ब्रश करें, then brush at least twice a day and rinse your mouth after every meal. तो यदि ऐसा संभव ना हो सके तो हमें कम से कम एक दिन में दो बार ब्रश ज़रूर करना चाहिए। और जब भी आप कुछ खाएं उसके बाद आपको अपने माउथ को रिंस ज़रूर करना चाहिए, मतलब कुल्ला करके उसके जो भी पार्टिकल्स फंस जाते हैं उनको निकालना चाहिए, कुल्ला ज़रूर करना चाहिए। Make sure you brush your teeth properly and in the right manner. और आपको ये भी ध्यान रखना है कि जब आप अपने दांतों में ब्रश करें तो प्रॉपरली टीथ को साफ़ करें और सही तरीके से ब्रश को चलाएं। ये नहीं कि बस आ उ ई करा, अपने एक दो बार ब्रश इधर उधर फेरा और बस गागल कर लिया, कुल्ला कर लिया, ऐसा नहीं है। जैसे राइट मैनर होता है, पहले नीचे के टीथ में ब्रश करिए फाइव टाइम्स, फिर ऊपर के टीथ में करिए, फिर लेफ़्ट साइड नीचे करिए, लेफ़्ट साइड ऊपर करिए, फिर दोनों साइड्स में करिए, उसके बाद सामने ब्रश करिए। तो राइट मैनर में हमें प्रॉपरली टीथ में ब्रश करना है। Second, use floss to clean the gaps between the teeth. Do not use any other pointed object. दांतों के बीच में जो गैप्स होते हैं, जो पतली पतली सी साँसें होती हैं, उनमें जब खाना फंस जाता है तो हमें कैसे साफ़ करना चाहिए उन गैप्स को? उन गैप्स को साफ़ करने के लिए हमें फ्लॉस का यूज़ करना चाहिए। इसके अलावा, फ्लॉस के अलावा हमें कोई भी नुकीले ऑब्जेक्ट्स का यूज़ नहीं करना है। अब आप पूछेंगे कि मैम फ्लॉस क्या होता है? आपको एक छोटा सा बॉक्स दिया गया है, उसमें देखिए इसकी डेफिनेशन दी गई है। Floss, floss is a smooth thread of silk. जो फ्लॉस होता है वो सिल्क का एक बहुत ही स्मूथ थ्रेड होता है, एक पतला सा दाग धागा होता है, बहुत ही soft. Used for cleaning the gaps between the teeth. Teeth के बीच में जो गैप्स होते हैं उनको साफ करने के लिए उसका यूज़ किया जाता है। तो I hope आपको अब फ्लॉस समझ में आ गया होगा।
थर्ड देखिए, clean your tongue daily with a tongue cleaner. आपको डेली अपनी जीभ को टंग क्लीनर से साफ करना चाहिए। Fourth, visit your dentist regularly for checkups. अपने डेंटिस्ट मतलब दांतों के जो डॉक्टर हैं उनके पास जाकर अपना चेकअप कराते रहना चाहिए। आफ्टर फिफ्टीन ट्वेंटी डेज़, बीस दिन पंद्रह दिन के अंतराल में अपने टीथ चेक कराते रहना चाहिए। Fifth, do not eat too many sweets and chocolates and avoid drinking too many sweet drinks. ज़्यादा चॉकलेट्स या मिठाइयाँ नहीं खानी चाहिए और जो स्वीट ड्रिंक्स होते हैं उनको भी अवॉइड करना चाहिए। Six, eat lots of fruit and vegetables which are healthy for your teeth and gums. अधिक से अधिक फल और सब्जियाँ खानी चाहिए जो कि हमारे मसूड़ों और दांतों के लिए हेल्दी होती हैं। Food rich in calcium like milk and cheese are good for teeth. और भोजन में हमें ऐसे भोज्य पदार्थ लेना चाहिए जो हमारे दांतों के लिए बहुत ही हेल्दी होते हैं, जैसे कि मिल्क और चीज़। क्यों हेल्दी होते हैं दांतों के लिए? क्योंकि मिल्क में कैल्शियम पाया जाता है। ओके।